मित्रो नमस्कार आज का यह कारिक्रम हिंदी की पाठ्थ पुस्तक में संकलित पाठ पर आधारित है इस कारिक्रम में आज हम आचार हजारी प्रिशाद दिवेदी पर चर्चा करेंगे और उनके निबंध कुटज पर चर्चा करेंगे आएए सबसे पहले हम आचार हजारी प्रिशाद दिवेदी के बारे में कोच जानकारी हासिल कर ले आचार हजारी प्रिशाद दिवेदी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में सन 1907 में पैदा हुए थे उनकी सिक्षा दिक्षा बलिया और कासी में हुई संस्कृत विद्याले से उन्होंने आचार की डिग्री हासिल की और आगे का अध्यन उन्होंने कासी विश्व विद्याले से पीछडी की उपाधी प्राप्त की कैरियर की सुरुवात के लिए उन्हें रविंद्रनाथ टैगोर के आग्रह पर सांती ने केतन जाना पड़ा पंडिर जी मूलते संस्कित के आचारे थे किन्तु प्राकिर्ट और अपभरंस पर भी उनका समान अधिकार था उनका ध्यन छेत्र बहुत विस्तृत था वे भासा, इतिहास, दर्शन, संस्किती तथा धर्म आधिके विसिस्ट विद्ध्वाम थे वह साहित्यकार हैं तो इतिहासकार भी, निबंधकार हैं तो आलोचक भी साहित्यके छेत्र में वे परंपरा और आधुनिक्ता के समन्नवबादी मुल्यों की अस्थापना के लिए जाने जाते हैं उनका इतिहास या साहित्य इतिहास के छेत्र में उनका विसिस्ट योगदान कबीर तथा नाथों सिद्धों की अस्थापना को ले करके हैं कबीर तथानाथों सिद्धों की रचनाओं को भासा और साहित्य में, हिंदी भासा और साहित्य में सामिल कर उन्होंने बहुत बड़ा हस्तक छेप किया, उन्होंने हिंदी आलोजना को अधिक लोकतांत्रिक बनाया, लोक और सास्तर के द्वंद में उन्होंने लोक को अधिक म उनके निबंधों की भासा सहज, सरल, यूंग प्रांजल है ब्यक्ति बेन जक्ता और आत्म परक्ता उनके निबंधों की प्रमुक विशेस्ता है ब्यंग शायली में प्रयोग से उत्पन हिंदी गद्य को नया रूप दिया है वे मामूली से भी से घटना पात्र इस्थितियों पर बड़ा से बड़ा निबंध लिख सकते हैं सही माइने में वे अपने समय के बड़े निबंधकार थे आएए अब सुनते हैं हजारी बूचाद्वेदी के निबंध कुटच पर प्रफसर नामोर सिंग के विचार हचार आँए हजारीbokसाद्वेदी के एक प्रसिद्र पुस्तक है अरशोख के फूल और उस निबंध के कारण निबंध की दुनिया में हों हाचार smiling Fatina Dimu प्रसिद रहे हैं। अब आज हम उसी परंपरा में उनका एक दूसरा निवन्ध पड़ेंगे जिसका शीर्शक कुटज है। कुटज को हमारे हाँ बोलचाल में कटसरिया कहते हैं। और कटसरिया बहुत ही छुद्र ने फूल है ने पौधा है। कटसरिया नाम ही से मारूब हो रहा है कुटज है। पंड़े जी ने असोक का फूल जब लिखा था तब उस समय वो शांतिनी केतन में थे। कमिगुरु रभिन नाथ ठाकुर के साने थे में। और वहां का जो बातावरन था वो असोक के फूल वाला बातावरन था। काशी हिंदू भिश्विद्याले आये। और उनके निबंधों का संबंध उनके व्यक्ति वंजक निबंध है तो अम उनके जीवन से भी है। कुटज उन्होंने लिखा जब काशी हिंदू भिश्विद्याले से उनकी नौकरी खत्म हो गई दस साल पढ़ाने के बाद। तो वो बेकार थे। कुछ समय के लिए। कुछ दिनों के लिए कहिए या पंदर-वीश दिन के लिए। उसके बाद चंडीगड में नया विश्विद्याले खुला था और वाइस चांसलर ने आधर से उनको अपने हां प्रोफेसर और विभाग का ध्यक्ष बना करके बुलाया। चंडीगड जाने के बाद जो पहला लेख उन्होंने लिखा वो यही कुटज है। और शांत्रीकेतन में तो अर्मिननाथ ने अशोक के फूल के पेड़ लगवाए थे। लेकिन चंडीगड में जो नया शहर बन रहा था उसमें अशोक के फूल के पर नजर कहां जाए पंजाबी लोगों की। तो टहल ने जब निकले तो शिवालिक की पहाड़ियां आगल ओगल थी। उन पहाड़ियों में अचानक उनकी नजर फागुन के महीने में एक ऐसे छोटे से पौधे पपड़ी जिसका पीला-पीला फूल होता था। तब उन्हें लगा कि अरे ही तो कुटज है और कुटज अखेले नहीं था बलकि पूरी की पूरी कतार फीले फूल हो मारी थी। और अशोक के फूल के बाद कुटज पर नजर पढ़ते ही उन्हें अपना जीवन याद आया कि कहां मैं रविन्नाथ ठाकुर के आश्रम में था। मदन मोहन मार्विये के काशी हिंदू विश्विद्यालय में सम्मान पूरक बुलाया गया था। तो अशोक के फूल के बरक्स कुटज उन्हें लगा कि अपने जीवन की ही कहानी एक तरह से है। और उन्होंने अचानक को चुकि पन्डी जी ने कालिदास पर बहुत लेखा है। मेंखदूत का अनवाद किया है उन्होंने सोय में तो प्रिय कभी उनके कालिदास थे और कालिदास उन याद आये वो प्रसिद्ध श्लोग जिसका आरंभ की पंक्तिव में उने कहा है कि कहते हैं कि पर्वत सोभा निकेतन होते हैं फिर हिमालय का तो कहना ही क्या क्या पूर्व क्या आपर इत्याद लिखते विए सहसा उनको कालिदास का कुबार संभव याद आता है पहला श्लोग अस्ट उत्तरस्याम दिशिदेवत आत्मा हिमालय हो नाम नगाधिराज पूर्वा परव तोय निधी बगाहिय सितप्रसिभ्याई वबार दंड़ ये पंक्तिव याद आई उनको और हिमालय पर अब वो सब्दों से पंडिजी खेलते हैं उन पहाडियों को वहाँ शिवाल अलिक क्या हुआ है मतलब कि शिव का अलिक शिव की जटा इसलिए हिमालय से आमतौर से शंकर भगवान का सम्मद्ध जोडा जाता है और ये शिवालिक की जो पहाडियां है वो भगवान शंकर की लहराती हुई लंबी-लंबी जटाओं की समान दिखाई पड़ती हैं और वो लटियाई हुई उसी में अलगनेंदा भहती है महादेव यार आते हैं और पूरा का पूरा उस कुटज के फूल पर आते हैं तो कहां हिमालय है और उन तमाम चीजों से दिखाई पड़ता है उनको कि ये क्या है कुटज कूट माने पहाड कहते हैं जैसे चित्रकूट है तो उन्होंने संबंद जोड़ा विद्पत्ति करने में चमतकार पैदा करते थे कि कहां कूट और कहां कुटज तो उन्होंने फिर उनको कारिदास याद आये मेखदूत के प्रथम सर्ग में ही पहले ही में प्रत्या सन्ने नफसिदैता जीविता लंबरार्थी जीमूते प्रत्यान प्रथिम सव प्रत्यग्रई कुसम कुटज एक अपनी प्रिया को संदेश भेजना चाहता था तो संदेश भेजने के लिए ऐसी जिगह विचारा था कि गुलाब और के फूल कहां मिले तो उसको यही कुटज के मामूली फोल दिखाई पड़े वही मिले तो उनको ले करके वो मेख का स्वागत करते हुए कहता है कि हे मेख और तो मेरे पास कुछ है नहीं नहीं को स्विकार करो और मेरा संदेश किसी तरह से मेरी प्रिया के पास भेज़ दो इस तरह एक शब्द होता है जिसको कहते हैं अंग्रेजी में हिंदी में हम कहते हैं प्रसंग गर्वत्व अगर पंडित चंधर शर्मा गुलेरी के निबंध आप पढ़ें तो संस्कित के पंडित थे वो तो उनके गद्य में आपको दिखाई पढ़ेगा कि संस्कित के किसी कवी की किसी शास्र की जगह जगह आपको गुच सुनाई पढ़ेगो उसका इस्तिमाल करते हैं और ऐसी भाषा से और ऐसे कथन में एक नया चमतकार पैदा होता है हम लिख रहें अपनी भाषा में लेकिन भाषा उन शब्दों का इतिहास है इसलिए दिवेदी जी की लेखन में भी असोक के फूल में भी है संस्कृत साहित की पूरी की पूरी स्मृतियां जागरत हो जाती है उन उन्होंने कहने के कुशिस की है और फिर कुटज की महिमा बखानना सुरू किया कि कुटज जीता मामूली नहीं है बले ही असोक नहों तो कहते हैं कि धूण लिया उन्होंने रहीम में हमने भी पढ़ा है लेकिन हमारा ध्यान नहीं गया वे रहीम अब बिरह च कहां जिनकर चाहां कम हीर बागन बिच बिच देखियत सेहून कुटज क करीर अब वो बड़े लोग कहां दिखाईी पड़ते हैं अर वो बिरश्त हो गया है अब तो जहां देखिए आज पास हमारे वही सेहून का designer करीर दिखाई पड़ेगा गलगर के बीच इसलिए समाज इससी त्र महामना मार्विय के काशी हिंदू विष्व विद्यालय में नहीं हूँ तो शीवालिक के पहाड़ियों बसे वे इस विष्व विद्यालय में अपनी स्थिति अगर किसी तरह की है तो उस कुटज की तरह से मैं चंडीगड में आ गया हूँ और फिर सब्दों से खेलना पंडी और तरह तरह के सब्दों को बना करके और भासा विज्ञान का और सब्दों के विद्पत्ति बताते हुए वो पूरा के पूरा लेख उनके पंडित का अभूत पूरुपंडित का जिसके लिए मैंने कहा कि दिवेदी की निवंधों में अनेक ग्रंथों का साहित्यक्रितिय का दर्शन का क्योर संकेत मिलता है जिसको आरभ में मैंने प्रसंग गर्भत तो कहा था जहां एलियूसिव में सोता है गूज सुनाई पड़ती है अलग-अलग महानकृतियों की और यह एक प्रकार का ऐसी रसानुभूत है साहित में जो दिवेदी जी की निवंध के वल सू सुनाई पड़ती है निवंध में यह अनुगूज उनकी एक देन है या तो यह पड़ि चंधर्शर्मा गुलेरी के निवंधों में मिलती है अथवा उसके बाद हिंदी में वह आचार हजारिपसाद दिवेदी के निवंधों में मिलती है प्रुफसर नामवर सिंग के विचार सुनने के बाद हमें विश्वास है कि आचार हजारिपसाद दिवेदी के निवंध कुटच संबंधी आप लोगों की प्रश्न जिग्यासाओं का समाधान हो गया होगा